प्यारे विद्यार्थियों, आज हम कक्षा छः विषय हिंदी की अर्धवार्षिक परीक्षा का जो प्रश्न पत्र है उसका हल प्रारूप देखेंगे। आशा है आपको ये वीडियो पसंद आएगा। प्यारे विद्यार्थियों, मेरे चैनल Navjal Education Silarpur को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें तथा कमेंट करें। भाग एक, बहुविकल्पीय प्रश्न। प्रश्न एक, छोटी चिड़िया कैसी? छोटी चिड़िया संतोषी है। ये चिड़िया का स्वभाव है संतोषी। बचपन पाठ किस विधा की रचना है? बचपन पाठ साहित्य की विधा संस्मरण का उदाहरण है। प्रश्न तीन, नादान दोस्त कहानी में नादान किसे कहा गया है? नादान दोस्त कहानी में नादान केशव को कहा गया है। प्रश्न चार, मर्ज का सही अर्थ क्या है? मर्ज का सही अर्थ रोग होता है। प्रश्न पाँच, मेहनतकश लोगों के लिए मेहनत क्या है? मेहनतकश लोगों के लिए मेहनत भाग्य रेखा है। प्रश्न छः, ऐसे ऐसे रचना की विधा क्या है? ऐसे ऐसे की रचना की विधा एकांकी है। प्रश्न सात, टिकट एल्बम पाठ में राजप्पा के अनुसार कौन घमंडी हो गया था? राजप्पा के अनुसार नागराजन घमंडी हो गया था। प्रथम स्वतंत्रता संग्राम कब हुआ? प्रथम स्वतंत्रता संग्राम सन अठारह सौ सत्तावन में हुआ। ये हमारी आज़ादी की पहली लड़ाई थी जिसमें भारतीयों ने बढ़ चढ़कर भाग लिया। प्रश्न नौ, पूर्णिमा तिथि को चाँद कैसा दिखाई देता है? पूर्णिमा तिथि को चाँद पूरा दिखाई देता है, एकदम गोल दिखाई देता है। श्रद्धा किस गुण से उत्पन्न होती है? श्रद्धा सतोगुण से उत्पन्न होती है। प्रश्न ग्यारह, कोई एक उष्म व्यंजन लिखना है। हमने व्याकरण में जो चारों उष्म व्यंजन है उनको लिख दिया है। उष्म व्यंजन की परिभाषा क्या है? जिनके उच्चारण में गर्म वायु हमारे मुख से बाहर निकले उसे उष्म व्यंजन कहते हैं। प्रश्न बारह, भरत का ननिहाल कहाँ था? भरत का ननिहाल कैकेय राज था। चांदनी रात है, पंक्ति में चांदनी क्या है? पंक्ति में चांदनी विशेषण है। जो संज्ञा सर्वनाम की विशेषता प्रकट करे उसे विशेषण कहते हैं। प्रश्न चौदह, सवाल शब्द का विलोम क्या है? सवाल शब्द का विलोम जवाब है। विलोम शब्द क्या होता है? जिसका उल्टा अर्थ निकले उसे विलोम शब्द कहते हैं। भ्रामरी प्राणायाम में कैसी आवाज़ निकलती है? भ्रामरी प्राणायाम में भौरे जैसी आवाज़ निकलती है।
भाग तीन, अति लघु उत्तरात्मक प्रश्न, किस आसन में दोनों हाथ ज्ञान की मुद्रा में होते हैं? पद्मासन में दोनों हाथ ज्ञान की मुद्रा में होते हैं। चाँद का रंग रूप गोरा चिट्टा व आकार गोल था। प्रश्न अठारह, कबंध कौन था वर्णन कीजिए। कबंध एक गंधर्व था जो कि दुर्वासा ऋषि के श्राप के कारण राक्षस बन गया। वह एक विशालकाय राक्षस था जिसके मस्तक पैर नहीं थे, उसके पेट में ही मुंह बना हुआ था, उसकी लंबी चौड़ी भयंकर आंख थी। दोहे का हमें प्रश्न उन्नीस में भावार्थ लिखना है। रहीमन देखी बड़ेन को लघु न दीजिए डारी, जहाँ काम आवे सुई कहाँ करे तलवारी। यहाँ रहीम जी कहते हैं कि बड़े लोगों का साथ पाकर हमें छोटे लोगों की उपेक्षा नहीं करनी चाहिए। कई बार क्या होता है, जो कार्य सुई कर सकती है वो काम तलवार नहीं कर सकती, इसलिए हर किसी का महत्व है। पंचवटी का वर्णन करना है। पंचवटी में राम और पंचवटी में राम और लक्ष्मण ने एक बहुत सुंदर कुटिया का निर्माण किया। मिट्टी के दीवारें खड़ी की, बांस के खंभे लगाए, कुश और पत्तों से छप्पर डाला। कुटिया ने उसे मनोरम कुटिया ने उस मनोरम पंचवटी को और सुंदर बना दिया। कुटी के आसपास फूलों की लताएं थी, वहाँ हिरण घूमते रहते थे और मोर नाचते रहते थे। प्रश्न इक्कीस, चिड़िया को गर्वीली क्यों कहा गया है? वह स्वभाव की संतोषी थी, लेकिन अपने कार्यों पर उसे गर्व था या गर्व है। वह छोटी होते हुए भी नदी से पानी पीने का साहस करती है, इसलिए चिड़िया को गर्वीली कहा गया है। भाग पाँच, साथी हाथ बढ़ाना गीत में सीने और बाहों को फौलादी क्यों कहा गया है? मजबूत इच्छा शक्ति के लिए मजबूत सीना आवश्यक है और इन कार्यों को पूरा करने के लिए मजबूत हाथ आवश्यक है, इसलिए कवि ने इस गीत में सीने और बाहों को फौलादी कहा है। अब जो ये इसका अथवा का प्रश्न है, केशव और श्यामा ने चिड़िए के अंडों की रक्षा के लिए क्या किया?
केशव और श्यामा ने चिड़िया के अंडों की रक्षा के लिए सबसे पहले अस्थायी छत का निर्माण किया। चावल के कुछ दानों के साथ पानी का एक कटोरा रखा और एक कटोरी की मदद, एक टोकरी की मदद से छत बनाई और कपड़े के टुकड़े से एक तकिया बनाया ताकि अंडों को आरामदायक बनाने के लिए इसे उसके नीचे रखा जा सके। प्रश्न तेईस, झांसी की रानी कविता में बूढ़े भारत में नई जवानी का क्या आशय है? भारत को बूढ़ा कहकर कवयित्री यह बताना चाहती है कि भारत लंबे समय से अंग्रेजों की गुलामी सहते हुए कमजोर हो गया था, इसकी दशा शिथिल और जर्जर हो चुकी थी। नई जवानी की बात कहकर कवयित्री यह बताना चाहती है कि अपनी खोई हुई आज़ादी को प्राप्त करने के लिए देश में नया जोश पैदा हो गया है। अब जो ये अथवा का प्रश्न है, रा, राजप्पा ने नागराजन की एल्बम को अंगीठी में क्यों डाल दिया? राजप्पा ने नागराजन का जो टिकट एल्बम था उसको अंगूठी में इसलिए डाल दिया क्योंकि उसे लगा कि उसकी चोरी पकड़ी जाएगी और पुलिस उसे पकड़ कर ले जाएगी तथा उसके ऊपर केस दर्ज करेगी। इस भय से उसने नागराजन के टिकट एल्बम को अंगीठी में डाल दिया।